हेलो दोस्तों, मैं पूजा फिर से हाजिर हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तो आज हम बनाएंगे kathal ki sabji जो कि स्वाद में मटन को भी फेल कर देगा। तो चलिए हम रेसिपी को फटाफट से शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ 500 ग्राम कटहल लिया है और ये छोटे साइज़ का कटहल है। तो हाथों में थोड़ा तेल लगा लेंगे और इसके जड़ वाले पॉइंट को हम इस तरीके से काट लेंगे। तो कटहल में अगर छोटे कटहल होते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा दूध होता है, तो आप इस तरीके से काट के पाँच मिनट के लिए रख दें ताकि इसका सारा दूध निकल जाएगा। फिर उसके बाद हम कटहल को काटना शुरू करेंगे। तो अब मैं इसे बिल्कुल गोल गोल साइज़ में काट रही हूँ, जैसे कि आप देख रहे होंगे। आपको जैसा इजी लगे आप उस तरीके से कटहल को काट लीजिएगा। तो देखिए मैंने इस तरीके से कटहल को काट लिया है और काटने के बाद इसे हम एक कटहल हम लेंगे और इसके दो टुकड़े करेंगे हम इस तरीके से। और कटहल को हमें बिल्कुल सावधानी से छीलना है क्योंकि उस ऊपरी भाग इसका बहुत ही हार्ड होता है। तो आप अच्छे से इसे छील लीजिएगा और अच्छे से इसे छीलेंगे ताकि इस जब हम kathal ki sabji बनाएं तो कड़वापन ना लगे। तो आप इस तरीके से छील लीजिएगा। और पीसेज मैं इस तरीके से कर रही हूँ, तो पीसेज मैं थोड़े बड़े साइज़ का कर रही हूँ। इसके एंड वाले पॉइंट को हम निकाल लेंगे क्योंकि ये कितना भी आप पका लो तो ये पकता नहीं है, हार्ड रहता है। तो आप इस तरीके से कटहल को काट लीजिएगा। तो कटहल को मैंने काट लिया है। मैंने पीसेज इसके थोड़े से बड़े रखे हैं क्योंकि हम इसे बिल्कुल Mutton Style बनाएंगे। तो आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो अब इसे हम प्रेशर कुकर में डाल देते हैं ताकि इसे हम दो सीटी आने तक बॉईल कर लें। अगर आप चाहें तो बॉईल कर सकते हैं, अगर नहीं चाहते हैं तो आप इसी तरीके से सब्जी को फ्राई करके बना सकते हैं। लेकिन जब आप बॉईल करके बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगी ये सब्जी। और साथ ही में हम डाल देंगे चार से पाँच आलू और इसमें हम डाल देते हैं आधा ग्लास पानी। पानी डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच नमक और बस कुकर का ढक्कन बंद करके दो सीटी आने तक हम इसे पकने देंगे। और ये लीजिए दूसरी सीटी हमारी लग गई है। अब गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और कुकर को हो जाने देंगे ठंडा। अब हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो कुकर, मैंने यहाँ कुकर लिया है सब्जी को बनाने के लिए। तो अब इसमें हम डाल देते हैं तीन से चार चम्मच सरसों का तेल हम डाल देंगे। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा अब इसमें हम डालेंगे कटहल को जो हमने बॉईल कर लिया था। तो कटहल को हमें दो मिनट के लिए फ्राई करना है और इस पॉइंट पे आप गैस का फ्लेम अब बिल्कुल हाई रखिएगा क्योंकि हमें गोल्डन होने तक थोड़ा इसे फ्राई कर लेना है ताकि कटहल थोड़ा लाल हो जाए। बस इसे दो मिनट के लिए आप इसे फ्राई कर लीजिएगा। और देखिए कटहल हमारा फ्राई हो चुका है और दो मिनट हो चुका है। तो इसे हम एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं।
ये कटहल की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनता है, बिल्कुल मटन का स्वाद ये कटहल देता है। तो आप इस तरीके से सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। अब इसी बचे हुए तेल में हम डाल देंगे कुछ खड़े गरम मसाले, जैसे बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जावित्री, काली मिर्च और जीरा, और दो लाल मिर्च हम डाल देंगे और एक तेज़ पत्ता हम डाल देंगे। थोड़ा इसे लाल हो जाने देंगे और जैसे ही लाल हो जाएगा अब इसमें हम डाल देंगे तीन बड़े साइज़ का प्याज। मैंने इसे पतला पतला और लंबा लंबा काटा है। तो बस इसे हमें प्याज को तीन से चार मिनट के लिए भुनना है ताकि प्याज हमारा सॉफ्ट हो जाए और लाल भी हो जाए। तो तीन से चार मिनट के लिए इसे हम भून लेंगे और साथ ही में इसमें हम डाल देते हैं एक छोटा चम्मच नमक ताकि प्याज हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो प्याज को हमें सॉफ्ट करने के लिए गैस आप मीडियम टू हाई फ्लेम कर सकते हैं और प्याज को अच्छे से लाल करके भून लें। और देखिए तीन मिनट हो चुका है। अब इसमें हम बॉईल किया हुआ आलू डाल देते हैं ताकि आलू भी प्याज के साथ अच्छे से भुन जाए। तो इसे हम दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि आलू भी लाल हो जाए और प्याज भी लाल हो जाए। तो बस इसे हमें दो मिनट के लिए भूनना है। चला लेंगे इसे हम। और साथ ही में इसमें हम डाल देते हैं लहसुन अदरक का पेस्ट। तो एक चम्मच मैं ले रही हूँ लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच मैं ले रही हूँ अदरक का पेस्ट ताकि प्याज के साथ आलू के साथ लहसुन अदरक भी अच्छे से भुन जाए। इसे हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। अगर आप इस तरीके से kathal ki sabji बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनेगा, बिल्कुल मटन का स्वाद देगा ये kathal ki sabji. हो सके तो छोटे कटहल का इस्तेमाल करें अगर आपके पास अवेलेबल हो तो। अब इसमें हम डाल देते हैं सूखे मसाले। तो सूखे मसाले में मैं यहाँ ले रही हूँ एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। एक छोटा चम्मच हम डालेंगे काली मिर्च और जीरा पाउडर। एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे धनिया पाउडर। अब इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे Mutton masaala powder ताकि मटन का हमारा स्वाद आ जाए। तो बस अब इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भूनना है ताकि मसाले का कच्चापन निकल जाए। अच्छे से इसे हम चला लेंगे ताकि मसाला अच्छे से मिल जाए। और मिक्स करने के बाद इसमें हम साथ ही में डाल देंगे कटहल अपना फ्राई किया हुआ ताकि मसाला के साथ कटहल भी पकता रहे और फ्राई होता रहे ताकि मसाले की सारी खुशबू कटहल के अंदर ऑब्जॉर्ब कर ले। तो इस तरीके से आप kathal ki sabji ज़रूर बनाइएगा। और नमक इसमें हम डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच। तो नमक हमने पहले भी इस्तेमाल किया था तो आप उसी हिसाब से नमक ऐड करें। और बस इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भूनना है मसाले के साथ। ये आप ज़रूर करिएगा। सब्जियों के साथ मसाले को अच्छे से भुनें ताकि तभी मसाले का स्वाद कटहल के अंदर और आलू के अंदर अच्छे से ऑब्जॉर्ब कर लेगा। और ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है, बिल्कुल लाल हो गया है ये।
तो अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनानी है तो आप पानी की मात्रा को अधिक रखें। अगर आप थोड़ी सी गाढ़ी बनाना चाहते हैं तो पानी थोड़ा कम डालें। तो मैं यहाँ एक गिलास पानी डाल रही हूँ, क्योंकि हम ये सब्ज़ी ग्रेवी वाली बना रहे हैं। तो मैंने यहाँ एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा पानी हम और डाल देते हैं। अच्छे से इसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए मसाले में। और बस कुकर का ढक्कन हम बंद कर देंगे। फ़िलहाल इसमें हम आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देते हैं और बस इसे हम चला लेंगे। और कुकर का ढक्कन बंद करके हाई फ्लेम पे इसे तीन सीटी आने तक हम लगने देंगे। हाई फ्लेम पे आप इसे तीन सीटी तक पका लीजिएगा। और ये लीजिए, तीसरी सीटी हमारी लग गई है। अब गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और कुकर को हो जाने देंगे ठंडा। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं। तो कुकर ठंडा हो चुका है। और ये लीजिए, kathal ki sabji बनकर तैयार है, बिल्कुल मटन जैसा। देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बिल्कुल मटन जैसा ये सब्ज़ी बनकर तैयार होता है। इसकी, इसका ग्रेवी देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब इसे गर्मा गर्म हम सर्व कर लेते हैं। बिल्कुल मटन जैसी ये सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप 10 से 12 मिनट में आप इस सब्ज़ी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे पूरी के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ या सिंपल राइस के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए, मैं आपको एक हाथों से तोड़ कर दिखा रही हूँ कि कटहल हमारा कितना सॉफ्ट बने हैं और ये इसका जूस बिल्कुल अंदर तक ऑब्जॉर्ब कर लिया है। देखिए देखिए कितना सॉफ्ट ये कटहल बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये kathal ki sabji. तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन यानी मैसेज सबसे पहले आपको मिले। Thank you.